हलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टो मैं यूट्यूब चैनल आज हम बात करेंगे थर्ड अक्टूबर याने मंडे के फोर जबजस्ट इस्टॉक्स के बारे में जहां पर हम लोग एंट्री स्टॉप लास और टार्गेट के लिए प्रॉपर एनाल्सिस करेंगे तो चलिए में निफ्टी तेजी से डाउन फॉल हुआ यहां पर काफी लोगों ने अपनी जो लॉंग पोजिशन बनाई थी एटीन थाउजंड के जो लेवल को ध्यान में रखते हुए उन्होंने यहां पर एटीन थाउजंड को टच करते से ही अपनी प्रॉफिट बुकिंग यहां पर डाउन फॉल देखने को मिला उसके बात फ्रेंट्स निफ्टी आया साइडवेज सेशन पर अपने साइडवेज फेस पर मैंने अपनी यहां पर कुछ श्टॉक दिये थे लास्ट वीक मैंने तो उसके यहां पर देख सकते हैं कि मैं चार श्टॉक जनली मुझे मि देखके लग रहा है कल के मार्केट को कि निफ्टी किया तेजी से बुलिश होने वाला है तो दोस्तों बहुत कम चांसे से यहां नहीं है कि कल के मार्केट एक्दम 45 एंगल के साथ उपर की तरप था तो भाई पूरा वीक नेक्स्ट वीक भी ऐसा ही रहे है क्योंकि यहां प मैं बारे में तो वह फड़ा पर देख लेते हैं पहला हम लोग यहां पर देखेंगो इसंग से बात करेंगे दोस्तों यहां पर हम लोग को प्यारा सा सिमेट्रिकल ट्रेंगल देखने को मिल रहा है फिरस लेवल की चिंता ना करें यहां पर आप लोग ठोग टेकनिकल मिलेगा लेवल में आपनों को केंट्रास्ट चेंज कर दूंगा तो आपनों को विजीबल हो जाएंगे तो वह चलिए फड़ावट देख लेते है कि क्या इसमेट्रिकल ट्रेंगल हमने varies ध्यान में रखते हैं चेंडल बनाते तो आरामसी यहां पर एक्सेमेट्रिकल ट्रेंगल पेटरं देखने को मिल रहा है एंजिएन पेंट में यहां पर मेरी निकाल लेएंगे दोस्तों शॉट सेल साइड या फिर स्टॉप लॉस तो वही कलर देखके कन्फूज नहीं होना है तो यहां पर फिर्ण्स में फिलाल हम बाई साइट की बात कर रहें दोस्तों तो सिमेट्रिकल ट्रेंगल के श मुमेट को इन भी बॉसमें को ब्रेक आउट यहां पर यहां पर हमारा ऐक्ल होता है माय को लेवल के सामने में निसुद और बूलिशर में अज़ बेखने को मिल रहा है इसको भी आप लोगों शॉट सेल साइट के में लेवल दिखा रहें दोस्त open inside the symmetrical triangle तभी हमको इसमें trade लेना है और पहले blue line का breakout होने देना है पहला confirmation होने देना है उसके बाद green line के breakout पे हमको entry लेना है यहाँ पे नहीं लेना है दोस्तों पहला confirmation हमेशा सिर्फ confirmation ही देगा लेकिन second जब final confirmation होगा entry level हमारा यहाँ पे रहना है तो नेक्स स्टॉप की बात करते हैं दोस्तों टाटा स्टील इसमें क्या हुआ है इसमें आप लोगों को वही blue green red line जैसा कि मैंने आप लोगों को बताए दिख रही है ठीक है तो rate का मतलब यहाँ पे stop loss से है तो इसको मैं समझाने के लिए पहले मैं इसको 50 में कर देता हूं तो आप लोगों को इसली समझ में आ जाएगा ब्लू लाइन तो देख सकते हैं कि पिछले week अगर हम लोग हाई और इसके कल के हाई को मिलाते हैं तो यहां पर ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही प्रॉपर उसके बाद 19 सेप्तमबर के लो पे हमने स्टॉक लॉस लगाया है और 27 सेप्तमबर के हाई पे हमने यहां पे बाई एक्टिवेट लगाया है अब यह ब्लू लाइन और इसका मतलब क्या है दोस्तों तो यहां पर यह है कि ब्लू लाइन के बीच में कल मार्केट और ब्लू लाइन का ब् एक आउट देगा तब हमारा entry activate होगा अफ्रेंट्स एग्री होता हूँ इस पाइंट से कि फ्रेंट्स इतना जो हमारा percent है 1% खराब हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमको proper एक level का weight करना होता है दोस्तों तो level का weight होने activate होने के बाद ही हम लोग यहां पर entry लेना तो फिर से एक परसेंट और हम लोग यहां पर आडाम से देखने को मिल रहा है ठीक है थार्ड इस्टॉक की बात करते है एंटीपीसी तो इस थार्ड इस्टॉक में क्या दिख रहा है यहां पर इसके level मैंने कर दी के contrast मैं इसका level का color change कर देता हूं ताकि easily visible by side है तो मैं green कर रहा हूं इसको भी ठीक है एंटीपीसी तो एंटीपीसी में क्या हो रहा है यहां पर एक ट्रेंड लाइन उठाते हम लोग कि यहां से हम लोग पीछे की तरफ इसमें रॉकल लेंगे कितने दिन की यहां पर हमको एनलसे दिख रहे एक दो तीन चार यानिके पूरा लास्ट वीक का ही हमने सारा चार्ट केंडल लिया हुआ है अब फिन्स क्या होता है इसमें लिच्छ करते दोस्तों सिमेट्रिकल ट्रेंगल बन रहा है के नहीं के समेट्रिकल ट्रेंगल बनेगा तो हम शॉट्सल साइड भी जाएंगे तो जैसा कि मैं बोलता हूं कि हमेज़ा जब मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं तो यहाँ पर जो नीचे यह विक्स टाइप की बाहर निकलती है दोस्तों मुझे इस इनसे हेट होती तो अगर यह निकल गई तो फ्रेंड्स मैं इसको eligible नहीं करता हूं मैंडे trend line के confirmation के लिए तो फिर इसलिए मैं यहाँ पर short sale side call नहीं दिये लेकिन फिर भी trend को बताने के लिए हम लोग इसको use कर सकते कैसे यहाँ पर फ्रेंड्स गया uptrend में फिर uptrend में फिर uptrend में तो इसको देखके लग रहा है कि यह अपtrend में चल रहा है इसलिए मैंने यह सोच कर यहीवाली तो 27 तारीक का हाई 26 तारीक का हाई 29 तारीक का हाई 30 तारीक हाई सारे हाई को breakout दे सकता हूँ तो हमारा कॉल activate हो जाएगा तो भी इसको में ब्लू थो है लेकिन में इसको ग्रीनी करने वालों क्योंकि इसी मुमेंट पर हमारा कॉल भी एक्टिवेट होगा ट्रेंड लाइन भी है तो यह रहे उसके लेवल बाई साइट फिर से कर रहा हूं दोस्तों में अगर निफ्टी है ना इस ग्रीन लाइन को ब्रेक आउट दे देती है ना यहां पर तो हमारा एक अच्छे खास सारे बाई कॉल एक्टिवेट होने के चांसे दिखते हैं और कब तक जहांगे एक्टिवेट एक परसेंट तो आराम से निकली जाएगा फ्रेंड सब में तो अगर इसको ब्रेक आउट कर देता है निफ्टी इस ग्रीन लाइन को तो हमारे बाई कॉ अच्छा खासा एक्टिवेट हो सकते हैं तो चलिए फ्रेंज लास्ट एंट फूर्थ स्टाउक हैंडाल को इसमें क्या है वही इसमें इसमें हमने लाश पूरे वीक का केंडिल उठाया है दोस्तों यहां पर हम लोग पहले हम लोग ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंग एक कम कुछ नहीं किया कुछ नहीं किया सीधा मैंने आज के हाई को रखके ओर्जुन्टल लाइन ड्रा किया तो सीधा 23 के सपोर्ट पर जाके क्लोज हुआ है तो अभी फ्रेंट्स सी लॉजिक रहेगी इसमें एकी लाइन में हमारा कॉल निकल गया है ग्रीन कर देता हूं क्योंकि बाइसाट जाएं है हम लोग सिंपल सा मार्केट खुलना चाहिए ग्रीन नाइन के नीचे इसको ब्रेक आउट देता है तो हम यहां पर एंटी ले लेंगे तो यह रहा फ्रेंट्स लेवल फॉर एंडाल को तो फ्रेंट्स इतना ही था अगर आप चैनल पर नए है तो सब्स किजिए अच्छ लग कि वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक किजिए थेंग्स दोस थैंक्स फॉर वोचिंग बाइए